शरीर का मरना मौत नहीं, जमीर का मरना मौत है। कि युवा परेशान, देश के किसान परेशान, देश की बेटियाँ परेशान, सिर्फ चौकीदार बिजनेसमैनों के लिए बन के रहे। मंत्री Modi जी हमारे देश का बेड़ा गर्क करके ही छोड़ेंगे। रघुपति राघव राजा राम, पतित पावन सीताराम। और आज जो बोल रहे हैं ये भी अपने दम पर बोल रहे हैं और मुझे ये भी नहीं पता है कि अगले चौराहे पे मेरे साथ क्या हो सकता है। और हम जैसे क्रांतिकारियों की अब आंखें खुल गई हैं और 2024 में एक परिवर्तन ले रहा है। दूल्हा कौन बनेगा?
कौन बनेगा?
राहुल गांधी जी।
नमस्कार, मैं प्रियंका, आप देख रहे हैं JANHit AWAZ. इस वक्त दिल्ली में हूं और हमारे साथ कुलदीप यादव जी हैं। कुलदीप यादव जी अपने आप को कट्टर बीजेपी समर्थक बताते थे, अंधभक्त बताते थे, लेकिन ऐसा क्या हुआ कि इनका हृदय परिवर्तन हो गया? कुलदीप जी क्या कहेंगे, ऐसा क्या हुआ कि आपका हृदय परिवर्तन हो गया?
देखिए, मैं <clears throat> हिंदुस्तान की सभी जनता से पहले जय श्री राम, हर हर महादेव, जय भारत माता। और मैं आठ साल से एक उत्तर प्रदेश जौनपुर का मैं रहने वाला हूँ और मैं अमृतसर, जो कि पाकिस्तान के बॉर्डर से लगता है, वहाँ पे जाकर हिंदुत्व की परचम को लहराने का काम किया और बीजेपी सरकार के लिए मैं छत्तीस बार डिटेन भी किया गया। और आए दिन मैं देख रहा था कि Modi जी के बारे में यहाँ JANTAR MANTAR की धरती से काफ़ी ज़्यादा अभद्र बातें सुन रहा था, तो मैं यहाँ दिल्ली पहुँच गया। और दिल्ली पहुँचा तो यहाँ पे हमने अपने देश की पहलवान बेटियों को देखा, जो कि हमारे देश की तिरंगा का सम्मान बढ़ाने का काम किया। और वहाँ पे भी बीजेपी लोग ने धृतराष्ट्र जैसा नीति अपनाने का काम किया। और पिछली आप कार्यकाल में जाएं तो हमारे देश के किसानों को डेढ़ साल तक दिल्ली के बॉर्डरों तक और दिल्ली में उनको डिटेन किया गया और, और हमारे देश के किसानों का खून बहाया गया बीजेपी सरकार द्वारा। और हमने देखा कि हमारे देश की फौज जो बॉर्डरों की रक्षा करती है, वो आज, आज, आज के समय में अगर देखा जाए तो 122 से 23 दिन होने जा रहा है। हमारे देश के माननीय प्रधानमंत्री जी एक फिल्म को बनाने के लिए 45-45 मिनट का समय दे देते हैं, लेकिन हमारे देश के जो बड़े-बड़े मुद्दे हैं, किसान के मुद्दे हों, देश के पा-
प-, 45 मिनट देते हैं, उस, उसमें भी तो भारतवासियों के लिए ही करते हैं, उसमें भी तमाम चीज़ें धार्मिक दिखाई जाती हैं, तो क्या आपको नहीं लगता कि अगर 45 मिनट दे दिए प्रधानमंत्री तो कुछ गलत कर दिए?
नहीं, मेरा प्रश्न ये है कि हमारे देश के प्रधानमंत्री अगर पाँच मिनट का समय दिए होते तो हमारे सात, साढ़े सात सौ किसानों का खून ना बहता।
अगर हमारे देश के माननीय प्रधानमंत्री Modi जी पाँच मिनट का समय देते तो हमारे देश की बहनें 28 दिन दिल्ली की JANTAR MANTAR की धरती पर सड़कों पर ना बैठती। हमारे देश के माननीय प्रधानमंत्री Modi जी अगर पाँच मिनट का समय देते तो हमारे देश के पूर्व सैनिक आज 122 दिन से जो धरना चल रहा है फौजी भाइयों का, वो ना चलता। तो हम और अगर पाँच मिनट दिए होते तो आज मणिपुर जो छप्पन दिन से जल रहा है, नरसंहार हो रहा है, स्वयं वहाँ पे बीजेपी की डबल इंजन की सरकार है, वहाँ पे नरसंहार हो रहा है। पाँच मिनट दिए होते तो आज ये नरसंहार भी रुक जाता। तो प्रधानमंत्री Modi जी की नीतियों को हमने समझ लिया। इन्होंने पहले हमारे किसानों की ज़मीन छीनने की कोशिश की, हमारे देश के किसानों ने अपने जान की आहुतियाँ देकर अपने ज़मीनों को बचाने का काम किया और आज मणिपुर में इनकी निगाह जमी हुई है। उन किसान को, उन किसानों को, आदिवासी लोगों समुदाय के लोगों की ज़मीनें ये बीजेपी के लोग ऐंठने की कोशिश कर रहे हैं। शरीर का मरना मौत नहीं, जमीर का मरना मौत है। मेरा जमीर जिंदा है, इसलिए आज मैं बीजेपी पार्टी का आज दस दिन हो गया मैं प्रत्याग कर चुका हूँ। प्रत्याग तो मैं उसी दिन कर दिया था जिस दिन मैं दिल्ली की JANTAR MANTAR की धरती पे पहुंचा और इनकी सच्चाई मेरे आंख के सामने आ गई। मैंने देश के लोगों का दुखों को देखा और मेरा जमीर जिंदा था और मैं बीजेपी पार्टी के लोगों को बताना चाहता हूं और जो धृतराष्ट्र बनी है सरकार,
कुलदीप जी, आप ये भगवा वस्त्र धारण कर लिए हैं, क्या मतलब है इसका?
ये भगवा जो हमने पहना है ये हमारे धर्म की पहचान है, ये किसी की जात विशेष की है नहीं, ये हमारे धर्म की पहचान है।
जी।
चंद्रगुप्त मौर्य, बुद्ध महाराज, ठीक है, छत्रपति शिवाजी महाराज, गुरु गोविंद सिंह जी महाराज और स्वयं यदुवंशी भगवान श्री कृष्ण के ये सारे पहचान है। ये भगवा किसी की देन नहीं है, ये भगवा हमारे हिंदुत्व की शान है, हिंदुत्व की पहचान है। और आपको बता दें कि बीजेपी सरकार में जो भी चीज़ें,
बीजेपी ही इस भगवा की रक्षा कर रही है, सही मायने में बीजेपी ही भगवा का रक्षक है।
देखिए आपको पहले बता देना चाहते हैं, हमारे देश के राष्ट्रपिता महात्मा गांधी बोला करते थे, रघुपति राघव राजा राम पतित पावन सीताराम।
जी।
तो उनकी जो ये बोली थी, इस इस बोली को पूरे विश्व ने माना और पूरे विश्व में इसका प्रचार प्रसार हुआ। और आज देख लीजिए बीजेपी सरकार में केवल दो काम कर रहे हैं, या तो इमारतों की या तो सड़कों की इन इतिहास चेंज करने का या शहरों का इतिहास चेंज करते हैं और आए दिन कोई ना कोई फिल्म बना देते हैं। अभी एक आया है हमारा आदि पुरुष फिल्म बनाया है, जिसमें देश के हमारे प्रधानमंत्री Modi जी 45 मिनट का समय दिए थे। और एक फिल्म और आ रही है हमारे मुसलमान समाज समाज से, बहत्तर हूरें। तो ये न, ये फ़िल्में कहीं ना कहीं आप अगर देखें तो हिंदू और मुस्लिम में टकराव करने का एक षड्यंत्र बनाया जा रहा है और देश विदेशों में जाकर प्रधानमंत्री स्वयं मस्जिद के अंदर जाकर मस्जिद का गुणगान गाते हैं और यहाँ हिंदुस्तान में अपने आप को एक हिंदुत्व की छवि का नेता बनाने का काम करते हैं। तो प्रधानमंत्री हमारे देश की, हम अपने हिंदुस्तान की जनता से बता देना चाहते हैं कि सबसे बड़े जुमलेबाज और सबसे बड़े धोखेबाज और सबसे
कहाँ जुमलेबाज हैं? अच्छे दिन, अमृत काल, तमाम चीजें आप नहीं देखते क्या कुलदीप जी?
अमृतकाल में ही तो आपको बता रहे हैं, नौ साल बेमिसाल बीजेपी का, देश का जवान परेशान, देश की युवा परेशान, देश के किसान परेशान, देश की बेटियाँ परेशान।
जी।
बीजेपी का ही नारा था ना बहन, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। जिस दिन नए संसद का उद्घाटन किया उसी दिन हमारे देश की बेटियों का किस तरह से सड़कों पे घसीटने का काम किया। पाँच मिनट वहाँ पे अगर प्रधानमंत्री MODI दे दिए होते तो आज इतना बड़ा महाभारत होता नहीं होता। लेकिन हमारे देश के प्रधानमंत्री MODI जो चौकीदारी बोलते हैं ना, हम चौकीदार हैं, ये सिर्फ चौकीदार बिजनेसमैनों के लिए रह के बन के रह गए हैं, ADAni अंबानी। और आज जिस अंग्रेज़ों से इस CONGRESS पार्टी ने CONGRESS पार्टी ने लोहा लेकर हमारे देश को आज़ाद कराया, आज बीजेपी के लोग केवल फीता काटने का काम कर रहे हैं और हमारे हिंदू भाइयों का दिमाग जो है ब्रेन कर चुके हैं। और मैं हिंदू भाइयों से अनुरोध करता हूं कि किसी एक पर इतना ज़्यादा विश्वास मत करिए। अगर ऐसा ही विश्वास आपका बना रहेगा तो प्रधानमंत्री MODI जी हमारे देश का बेड़ा गर्क करके ही छोड़ेंगे। और आज हम जो बोल पा रहे हैं बहन, ये भी बोल नहीं पाएंगे। और आज जो बोल रहे हैं ये भी अपने दम पर बोल रहे हैं। और मुझे ये भी नहीं पता है कि अगले चौराहे पे मेरे साथ क्या हो सकता है, क्या हो सकता है इसका मुझे, क्योंकि मैं सत्य बोल रहा हूँ, ये सच्चाई है कि और जो भाइयों को मेरी बातों से कहीं कष्ट हो, एक बार उनसे मेरा हाथ जोड़ के निवेदन है कि दिल्ली आ जाएं, JANTAR MANTAR पे चार पाँच दिन रहकर देख लें, बीजेपी का पूरा का पूरा काला चिट्ठा खुल जाएगा। और आप जो, जो आप बीजेपी बीजेपी चला रहे हैं ना, तो स्वयं बीजेपी का भ्रम आपका टूट जाएगा। आप बीजेपी में देख लीजिए, जित
बीजेपी में अगर इतनी ही बुराई होती तो क्या डबल इंजन की सरकार बनती, आप बताइए।
डबल इंजन की सरकार हम जैसे क्रांतिकारियों के कारण बनी और हम जैसे क्रांतिकारियों की अब आंखें खुल गई हैं और 2024 में एक परिवर्तन ले रहा है। मोहब्बत जी ने नफरत छोड़ो, नफरत के बाजार में मोहब्बत की बाजार जो खोला है और ये मोहब्बत की बाजार अब रंग लाएगी। आपने देखा होगा बहन कि पटना में महागठबंधन की रैली की गई, उसमें सारे देश के सभी दल के नेता बैठे और पूर्व मुख्यमंत्री लालू यादव जी ने ये इशारा कर दिया है कि 2024 में माननीय राहुल गांधी जी देश के प्रधानमंत्री बनने जा रहे हैं।
पटना में सिर्फ शादी विवाह का बात हुआ है, लालू जी कहते हैं हम बाराती जाएंगे, बारात जाएंगे।
बहन, यही आप में और राजनीति में यही फ़र्क है, राजनीति में यही फ़र्क है।
हम्म।
उन्होंने इशारा कर दिया कि विपक्षी दल जितने भी है वो बाराती जैसे एक होता है ना, जैसे बारात जाती है, बाराती का रोल अदा करेंगे और दूल्हा कौन बनेगा?
हम्म। कौन बनेगा?
राहुल गांधी जी। तो देश का प्रधानमंत्री राहुल गांधी जी, माननीय राहुल गांधी जी बनने जा रहे हैं और देश को जितना नुकसान बीजेपी ने पहुंचाया है उस छवि को कहीं अगर दूर कर सकते हैं तो माननीय राहुल गांधी जी कर सकते हैं।
अच्छा। हम्म। हम्म। आप लोग देख पाए होंगे कुलदीप यादव जी थे, ये बता रहे थे पहले ये कट्टर बीजेपी समर्थक थे, लेकिन ये दिल्ली के JANTAR MANTAR आ गए तो इन्हें देश का हाल पता चल गया, तब से ये बीजेपी का विरोध करते हैं। इस खबर पे आपकी क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।